जो भी चीज़ रख रहे हैं वो कहीं ना कहीं एक जो उनका समझ है अपने क्षेत्र को लेके या यहाँ के जो एजुकेशन सिस्टम है उसको लेके, उन सब तमाम चीज़ों को देखते हुए इन बातों को रखा गया है। सरकार ने अच्छे तरीके से उसको काउंटर भी किया है, सोल्यूशन देते हुए काउंटर किया है। तो मुझे लगता है आज फ्रूटफुल डिस्कशन रहा।
सरकार को तुष्टिकरण का आरोप लग रहा है रामनवमी को लेकर के इस तरह के जो आदेश
क्या नहीं, मुझे ऐसा लगता है, देखिए आज सदन के अंदर जिसको हम लोग लोकतंत्रता का मंदिर बोलते हैं, वहाँ पे इस तरह के धार्मिक नारे लगाए जा रहे हैं, क्या इसी के लिए सदन बना है? और आज यही साबित होता है कि एक माननीय को जाके वेल में सबके सामने, चाहे महिला विधायक हों या सभी तमाम माननीय गण हों, उनके सामने वो अपना कुर्ता फाड़ रहे हैं। कुछ लोग पिछले दिन अपने बॉडी फ्लैश कर रहे थे, इस तरह का हरकत किया जा रहा है। ये तो यही है कि अब विपक्ष बौखला गया है, मुद्दा नहीं है कुछ बोलने के लिए, कुछ नहीं बोलने के लिए है, तो इसी तरह से हरकत में करेंगे ताकि न्यूज़ में हेडलाइंस बना सके। तो ये सब चीज़ दुर्भाग्य की बात है।
विपक्ष का एक और आरोप है आसन को लेकर के कि आसन के द्वारा परमिशन नहीं लेता है
देखिए बिल्कुल, मुझे इस तरह के सुनने को मिलता है।
और बायस्ड हो गए हैं।
पिछले बार शायद आपके चैनल ने ही मुझे ये सवाल भी किया था, लोमिन जी के समय में कैमरा बंद कर दिया गया था। मैंने उस चीज़ को आपको पहले भी बताया, आसन के से जो सवाल पूछने का ट्रेंड है ये सबसे गलत ट्रेंड बन गया है। किसी भी बात में आप आसन से सवाल या आसन के तरफ क्वेश्चन या उंगली नहीं उठा सकते हैं। क्योंकि मैं इसीलिए बात बोल रही हूँ, पूरे दावे के साथ बोल रही हूँ, 4 तारीख को मेरा बजट सत्र में भाषण था। 15 मिनट के भाषण के दौरान जब विपक्ष ने इनडिसिप्लिनरी एक्शन था उनके तरफ से, 15 मिनट का भाषण मेरा बंद कर दिया गया। मैंने इसके बारे में एक ना उंगली उठाया आसन के तरफ, ना सरकार से सवाल किया, ना विपक्ष से सवाल किया। आसन का डिसीजन अल्टीमेट है, वो एक बहुत गंभीर पद में है, उनका सम्मान करना चाहिए। और मुझे लगता है जिस तरह से मैंने कहा, मुद्दा नहीं होने के कारण इस तरह से छल कपट का काम कर रहे हैं।
अच्छा, आप कहती हैं कि सदन के अंदर अगर धर्म विशेष के नारे लगाए जाते हैं तो ये सही नहीं है। क्या सत्ता में बैठे लोगों का ये दायित्व है कि वो जाकर मंदिर बनवाए, मस्जिद बनवाए? ये क्या सत्ता का शोभा देता है?
आप पत्रकार होने के नाते इस तरह का बात कर रहे हैं, ये तो पहली बात ठीक नहीं है। एक सरकार है, सरकार को अपने जनता की ज़रूरतों को पूरा करना है, चाहे वो मस्जिद हो, मदरसा हो, मंदिर हो, चर्च हो, सब चीज़ों को देखना है।
वो कर सकते हैं, उनके लिए कुछ ये नहीं।
क्यों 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 दिक्कत, इसमें क्या बात है? कुछ भी किसी की ज़रूरत हो तो उस चीज़ को, ज़रूरत को पूरा करे, उसको धर्म से ना जोड़े। और कृपया इस तरह के सवाल करके इस तरह से धर्म के बीच में भी ये ना लाए, बिल्कुल नहीं होना।
फिर आप बोलिए सदन के अंदर धार्मिक नारे लगे, इसमें मैंने कहा, हाँ, इसीलिए मैंने पूछा।
धार्मिक नारे नहीं लगने चाहिए सदन के अंदर, क्योंकि वो लोकतंत्रता का मंदिर है। किसी भी हद से धार्मिक नारे नहीं लगाना चाहिए। आप बाहर आके लगाइए, गेट के बाहर लगाइए, वो जनता का मंदिर है, जनता के लिए हम लोग डेमोक्रेसी की लड़ाई लेके अंदर जाते हैं। जनता सबसे बड़ा है, धर्म ये बाकी बाकी चीज़ें जो है चीज़ें हैं वो लोगों की बनाई हुई चीज़ें, उस चीज़ से हम लोगों को दूर रहना है। मगर अफसोस ये बात है कि बाकी सारे राज्य जो भाजपा के ये सब चीज़ों में आई है, अब कहीं ना कहीं झारखंड को भी टारगेट बनाया जा रहा है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।